बात करते हैं डिम्पी से एक और इंटरेस्टिंग रिसर्च और पॉइंट जो हम यहाँ ET Now Swadesh पे कैरी कर रहे हैं, और वो है इंडियन हाउस होल्ड इनकम का इक्विटी एक्सपोजर जो राइजिंग ट्रेंड दिखा रहा है और अब एक फ्रेश ऑल टाइम हाई पे आ गया है। ये एक बहुत चेंज इन हार्ट है, एक बहुत नज़रिए में बहुत बदलाव देखने को मिल रहा है और जैसे जैसे देश बदल रहा है आपको इक्विटी से पार्टिसिपेशन करना पड़ेगा because वो एक प्रोडक्टिव एसेट है। गोल्ड और रियल एस्टेट वो नॉन प्रोडक्टिव एसेट है, वो रिटर्न और देश की बढ़ोतरी में कुछ खास इक्विटी से कंपैरिजन में बहुत कम योगदान देता है। इस पर डीप रिसर्च की है डिम्पी ने, वो रिपोर्ट के ऊपर सारा डेटा क्रंचिंग की है और वो हमारे साथ इस समय जुड़ रहे हैं। डिम्पी बताइए।
अजय, एक ही लाइन में बोला जा सकता है कि बदलो बढ़ो देश के साथ। वो जो देश के साथ आपको बढ़ना, आप स्वदेशी हो जाइए, बस इतना ही समझ लीजिए। और आपको एक एक सारे ग्राफिक्स वही चीज़ बयान करेंगे, चीख चिल्ल लिख के बोलेंगे कि आप अब देखिए आपका Equity Market, आपका देश किस तरह से तरक्की कर रहा है। पूरे का पूरा रिपोर्ट कार्ड हमने आपके सामने रखा है कि भारत में अगर किसी के पास भी पैसा होता है तो पैसा इन्वेस्ट कहाँ होता है, वो पैसा लगाता कहाँ पे है। उसमें प्रॉपर्टी भारत के लिए हमेशा से फेमस रहा है। इसके अलावा सोना जो कि 15% की कैटेगरी में है। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है ना, वो आपको दिख रहा होगा इक्विटी सेगमेंट में, जहाँ पे 4.8% का हिस्सेदारी हो गई है। और हैरान करने वाली आंकड़े आपको बताऊँ, आप ऊपर प्रॉपर्टी से शुरू कीजिए टिल कैश तक में सबका पैसा बनता है इक्विटी से, जो कि 4.8% हो गई है। अगर इसी दर से हम बढ़ते रहे तो कोई बड़ी बात नहीं, हम 7-8% 10% की कैटेगरी में भी आ जाएंगे, जो कि ज़्यादातर डेवलपिंग कंट्री, डेवलप्ड कंट्रीज में भी होता है। तो भारत की स्पीड काफ़ी अच्छा है। ये एक हमने एक और आंकड़ा आपकी स्क्रीन पर लेके आ रहे हैं, बिलियंस डॉलर्स में है, ध्यान रखिएगा। ये घरेलू बचत का आंकड़ा है। हालांकि था हमारे पास 20 साल का, तो हम कहते सोच रहे थे कैसे आपको दिखाएं, तो हमने क्या चंक्स में इसको काट दिया, 1, 6, 11, 16, 21 तक आप देखेंगे हर 5 साल में जो आपका बचत है वो बढ़ रही है। और वैसे भी भारत में तो बहुत प्रचलित है एक बात कि आप जो कमा रहे हैं कुछ उसका इस्तेमाल कीजिए और कुछ उसको बचा लीजिए। तो ये सेविंग भारत के अपना एक नेचर को भी रिफ्लेक्ट करता है, इसलिए मैं कह रहा था कि स्वदेशी हो जाइए। दूसरा, रिटेल निवेशकों का जलवा कैसे भारतीय इक्विटी मार्केट्स में बन रहा है, आप ये देखिए। ये 2008 का आंकड़ा भी हमने लिया, ये जानबूझ के लिए दिखाने के लिए कि जब जेफरीज का मामला हुआ था, जब सारे ग्लोबल मार्केट मेल्टडाउन हो गए थे, तो भारत ने सबसे पहले आके अच्छे रिटर्न्स दिए थे उस समय भी। और अगर आप अभी भी देख रहे हैं तो 4.8% यानी कि पुराना 2008 के दिक्कत वाले एरिया से अब हम बहुत ज़्यादा मैच्योर हो चुके हैं। अब ऐसा नहीं कि दिक्कतें नहीं आती, ग्लोबल प्रॉब्लम्स नहीं है, वो अभी भी हैं, लेकिन उसको हम पार कर चुके हैं। अब आते हैं लंबी अवधि के निवेश पर जोर कितने महीने का रहता है। अगर आप 17 और 21 के हिसाब से, यानी कि पिछले 4 साल के हिसाब से देख रहे हैं, तो 3 से 6 महीने में जो 10% है। अगर आप थोड़ा इसको और आगे बढ़ाएंगे तो आपको दिखेगा कि 60% निवेशक अब ऐसे हो चुके हैं जिनकी अवधि अब वो 24 महीने से ज़्यादा रखते हैं। उनको बाजार पे भरोसा भी है, इंटरेस्ट भी है, रिटर्न से भी खुश होते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें ये आपको हिस्सेदारी में दिख रही होंगी। निवेश बढ़ा, बचत बढ़ी, भारत की वेटेज बढ़ रही Equity Market के अंदर उसके एसेट क्लास की, और साथ ही साथ आप देख पा रहे हैं कि जो इन्वेस्टर है उसका भी एक अच्छा गेन हो रहा है। ये 11,000 करोड़ रुपए अजय ऐसे नहीं आ रहे हैं, ये डाटा देख के लग रहा है कि हाँ बिल्कुल ठीक ही है।
ऑलराइट, बहुत बहुत शुक्रिया डिम्पी इस इंटरेस्टिंग डेटा पॉइंट्स को लाने के लिए हमारे लिए। तो शेयर बाजार पर बढ़ा है भरोसा, हाउस होल्ड इक्विटी का कंट्रीब्यूशन सत्रह सत्तर परसेंट बढ़ा अगर आप 2020 से 2022 में कंपेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया इस रिपोर्ट के लिए।